Radhe Krishna friends, welcome करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल cute Kanha ji पे। तो आज हम अपने कान्हा जी को राधाष्टमी स्पेशल श्रृंगार करेंगे। तो ये देखिए, मैंने कुछ इस तरह से अपने कान्हा जी को जो है राधिका बनाया है। तो आप जो है अपने कान्हा जी को इसी टाइप से बाल गोपी बना सकते हैं। इसको बनाना बहुत ईजी है। ये देखिए, मैंने जो है छोटा सा मटका भी इनको दिया है। तो ये मेरी राधिका रानी जो है पानी लेने जाएगी। तो आइए इस श्रृंगार को करना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा श्रृंगार आप घर पे इजीली कर सकते हो। तो देखते हैं। तो ये देखिए, मैंने अपने नन्हे गोपाल को नहलाकर बिठा दिया है और अब मैं इनको कोई भी ड्रेस पहनाऊंगी। आप अपने हिसाब से जो भी आपके पास ड्रेस अवेलेबल है तो आप वो पहना सकते हो। तो ये मैंने जो है चोली पहनाई और अब मैं इसका जो है बेस भी पहना दूंगी। तो ड्रेस को पहनाने के बाद मैंने कान्हा जी को इयररिंग्स पहनाने हैं। तो दोनों इयररिंग्स पहनाने पे अब मैंने इनको जो है चुन्नी ली है। अगर आपके पास जो है छोटे साइज़ की चुन्नी है तो आप इनके सिर पे ही रख सकते हो। अगर बड़े साइज़ की चुन्नी है तो आप जो है इस तरह से रखकर ऊपर से जो है कमरबंद से इनको जो है चुन्नी को अटैच कर दीजिए ताकि इनकी चुनरी हिले नहीं। तो इस तरह से मैंने जो है चुन्नी को बांध दिया है। अब हमें इनके बालों को लगाना है। बालों को लगाने से पहले हम जो है इनको नेकलेस पहनाएंगे। तो नेकलेस आप कोई भी अपने कान्हा जी को पहना सकते हो। तो यहाँ पे मैं जो है स्टोन नेकलेस ले रही हूँ। तो स्टोन नेकलेस को मैंने पहना दिया है। तो अब हमने जो है कान्हा जी को बाल लगाए हैं। अगर आपके पास राधा रानी वाली विग है तो आप वो भी लगा सकते हो। साथ ही मैंने ले ली है कान्हा जी की नूपुर। मैं पहले जो है इनको नूपुर पहनाना भूल गई थी, तो अब मैंने इनको नूपुर भी पहना दी है। तो अब मैंने बाल लगाए और जो है चुन्नी को हमने सेट करना है। आपके पास बड़े साइज़ की चुन्नी है तो आप इसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। अब मैंने जो है माथा पट्टी ली है और वो भी मैंने इस तरह से लगा दी है। इसके साथ मैंने लगाव लगाई है, जो कि हम जो कान्हा जी के श्रृंगार के लिए ग्लू यूज़ करते हैं वो यूज़ मैंने की है। और उसके ऊपर टीका इस तरह से अटैच कर दिया है। ये सब मैंने घर पे ही बनाया हुआ है। और नीचे वाली साइड मस्तक पे जो है मैंने बिंदी लगा दी है। और अब हम अपने कान्हा जी की चुन्नी को सेट करेंगे।
और साथ ही कंगन पहनाएंगे अपने लड्डू गोपाल जी को। तो ये मैंने बॉल चेन से घर पे ही कंगन बनाए थे, तो वो मैंने पहना दिए हैं। तो अब चुन्नी को हमने कुछ इस तरह से सेट करना है। तो अगर आपके पास राधा रानी वाली जो है विग है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। तो चुन्नी को मैंने सर के ऊपर से होते हुए इस तरह से सेट कर देना है। तो और यहाँ पे भी जो है बाजू के पास थोड़ी सी लगाव लगाकर चुन्नी को अटैच हो जाएगी चुन्नी भी। और ये जो है हमारे ठाकुर जी राधा रानी के स्वरूप में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। अब मैंने क्या करना है कि इनके हाथ के ऊपर चंदन लगाया है मैंने, ये मैंने गोपी चंदन यूज़ किया है, आप कोई भी चंदन यूज़ कर सकते हो। तो इसको चंदन को मैंने माचिस की तिल्ली के हिसाब को लेकर इस तरह से इसके ऊपर लगा दिया। और आपने इनका अच्छी तरह से जो है पूरा हैंड कवर कर देना है चंदन से। तो ये मैंने जो है चंदन से इनका कंप्लीट हैंड इस तरह से लगाना जो है कवर करना है। तो अब मैंने लेनी है रोली, और जो चंदन हमने लिया है उसको हमने जो है इनके गाल पे भी हमने फ्लावर बना देना है। एक डॉट हमने सेंटर में लगाना है और उसके अराउंड 5 डॉट लगाने हैं, तो ये फ्लावर की शेप आ जाएगी। तो ये जो है हमने चंदन अप्लाई कर लिया है। अब मैं जो है नथ लगाना भूल गई थी कान्हा जी को, तो हम जो है नथ पहना देते हैं, तो इनको कंप्लीट गोपी का स्वरूप इनका बन जाएगा। तो नथ को पहनाने के लिए मैंने ली है लगाओ। सेम प्रोसीजर से मैंने जो है नाक के जो है राइट हैंड साइड में मैंने इनकी नथ इस तरह से लगाई है और कान के पास होती हुई हमारी ये नथ है जो कंप्लीट होगी। तो ये पहनाने के बाद हम इनके जो है चंदन को हमने सूखने के लिए छोड़ दिया था। एक मैंने टिक्का जो है इनकी ठोड़ी के बिल्कुल नीचे की ओर लगा दिया है, चंदन का ही आप लगा सकते हैं, अदरवाइज़ आप काजल का या फिर रोली का भी लगा सकते हैं। अब मैंने चंदन सूख गया है हाथ वाला, तो इसके ऊपर रोली के मैंने स्मॉल साइज़ के डॉट लगाए हैं, जिससे इनकी लड्डू की शेप बहुत अच्छी आ जाती है। अब मैंने, अगर आप जो है गोपी स्वरूप बना ही रहे हो तो आप जो छोटी सी मटकी ज़रूर बनाएं, ये आप क्ले से बना सकते हो। ये मैंने यहाँ पे न्यूज़पेपर से बनाई थी। तो ये मैंने सेम श्रृंगार वाली ग्लू से इनके हाथ के ऊपर टिकानी है। और इसके साथ ही मैंने अपने कृष्णा को भी रेडी कर लिया है। तो ये देखिए, ये है मेरे कृष्ण राधा का पूरा स्वरूप। तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।